नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से बिहार में जो शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है, इससे संबंधित कुछ बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं। बीपीएससी के द्वारा इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया गया है। उस विज्ञापन के तहत कुल पद एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ निर्धारित किया गया है। इस पद में अर्थात एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पद में प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय और उच्च माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक शामिल हैं, यानी इसके लिए पद निर्धारित है। प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक पद की बात करें तो कुल उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस पद निर्धारित है। तो वैसे अभ्यर्थी जिनकी शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक और पात्रता परीक्षा क्लियर है, यानी कि जिसके पास अर्हता के लिए शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक और सीटेट या बीटेट किया हुआ है, वह तो पात्र है ही। लेकिन इसके बाद वैसे अभ्यर्थी जिनकी शैक्षणिक योग्यता, उसके बाद सीटेट या बीटेट यानी कि जो शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है उसमें वह पास हैं, लेकिन प्रशैक्षणिक योग्यता डीएलएड या तो बीएड में अभी तक उसका रिजल्ट नहीं आया है, द्वितीय वर्ष में शामिल हैं, उनकी परीक्षा नहीं हुई है, तो इन्हें भी शामिल करने का यानी कि इन्हें भी मौका दिया गया है। लेकिन यहाँ पे कुछ और भी हम लोग बातें करें, कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी बचे हुए हैं जो पिछले सीटेट की परीक्षा हुई थी तो उसमें वे क्वालिफाई नहीं कर पाए थे। इस बार जो जुलाई के लगभग परीक्षा होगी सीटेट की, उन अभ्यर्थी के पास शैक्षणिक योग्यता और प्रशैक्षणिक योग्यता है, लेकिन शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए जो सीटेट या बीटेट होती है वह उसके पास सर्टिफिकेट अभी तक नहीं है। तो उनकी डिमांड है, उनका सोच है कि जुलाई में जो परीक्षा होगी उन अभ्यर्थियों के लिए सीटेट की, तो उसे भी शामिल किया जाए। तो यह कहाँ तक यह बात सत्य होती है, किस प्रकार से उन्हें शामिल किया जाता है या नहीं जा, किया जाता है, यह तो बाद वाली बात है। लेकिन हम लोग इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ इसी बात की चर्चा करेंगे कि वैसे अभ्यर्थी जो अभी तक प्रशैक्षणिक योग्यता का सर्टिफिकेट नहीं प्राप्त किए हैं, उनकी परीक्षा अभी बाकी है, लेकिन प्रशिक्षण का जो पाठ्यक्रम है, जो सिलेबस है, वह पूरा हो चुका है, तो उन्हें मौका ऑलरेडी इस विज्ञापन के द्वारा दे दिया गया है। लेकिन कुछ कंडीशन रखा गया है, कुछ शर्त निर्धारित किया गया है उस अभ्यर्थी के लिए, उनके लिए क्या अर्हताएँ होनी चाहिए और उस कंडीशन के अनुसार से वह यदि फुलफिल होते हैं तो उन्हें यह जो बहाली प्रक्रिया है उसमें मौका मिलेगा। तो चलिए उन कैंडिडेट के लिए, उस अभ्यर्थी के लिए क्या अर्हताएँ हैं उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। द्वितीय वर्ष में शामिल अभ्यर्थी, क्लियर है, डीएलएड हो या तो फिर बीएड हो, तो इसके लिए अनिवार्य अहर्ता, अनिवार्य योग्यता, शैक्षणिक योग्यता की सबसे बात करते हैं सबसे पहले तो इंटरमीडिएट होना चाहिए। तो आप इस बात से भली भांति अवगत हैं कि इंटरमीडिएट तक ही आप यदि पढ़े हैं या तो इंटरमीडिएट स्तर से आप डीएलएड किए हैं, दो वर्षीय जो शिक्षा शास्त्र में यानी कि प्रथम प्रशिक्षण का जो दो वर्षीय चलता है उसमें इंटरमीडिएट करके यदि आप डीएलएड किए हैं तो आपको इसमें मौका मिलेगा। तो इंटरमीडिएट ज़रूरी है, पचास मिनिमम पचास प्रतिशत अंकों के साथ, या तो फिर इसके इक्विवेलेंट इंटरमीडिएट के समकक्ष जो परीक्षाएँ हैं उसमें यदि आप क्वालिफाई हैं पचास प्रतिशत अंकों के साथ तो आप एबल हैं। यह पहली अहर्ता हो गई शैक्षणिक योग्यता में। उसके बाद शिक्षक पात्रता परीक्षा में बीटेट किए हुए हैं, बिहार स्तर से जो शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है उसमें आप क्वालिफाई हैं, या तो फिर केंद्रीयकृत शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है उसमें आप क्वालिफाई हैं पेपर वन में, तो यह दूसरी योग्यता हो गई, इसको पूरा कर रहे हों। और तीसरा नंबर में है कि डीएलएड द्वितीय वर्ष में है आप, यानी कि आपका सिलेबस प्रशिक्षण का पाठ्यक्रम पूरा हो चुका है लेकिन आपकी परीक्षा अभी नहीं हुई है, तो आप पात्र हैं। उसके बाद यह तो हो गई इंटरमीडिएट स्तर की। आगे है यदि शैक्षणिक योग्यता में आप स्नातक कर चुके हैं, स्नातक के बाद आप बीएड किए हुए हैं, यानी स्नातक किए और बीएड किए, तो उस स्थिति में वन टू फाइव के लिए एबल है। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि वह जो बीएड है अभी पूर्ण नहीं हुआ है, पाठ्यक्रम सिर्फ पूर्ण हुआ है, परीक्षा नहीं हुई है, तो उसकी बात कर रहे हैं। दूसरा में है कि बीटेट या सीटेट पेपर वन में क्वालिफाई है, जिस प्रकार से यहाँ हुआ था इंटरमीडिएट के बाद बीटेट सीटेट पेपर वन में क्वालिफाई थे, और उसी प्रकार से शैक्षणिक योग्यता स्नातक के साथ साथ आपको बीएड करना अनिवार्य है। वह पूरा अभी नहीं हुआ है, प्रशिक्षण का जो परीक्षा हुई है वह पूर्ण नहीं हुई है। दूसरा में बीटेट और सीटेट पेपर वन में क्वालिफाई है और उसी प्रकार से बीएड द्वितीय वर्ष में शामिल है, पाठ्यक्रम पूरा हो चुका है। बार बार मैं इस बात को कह रहा हूँ, परीक्षा भी नहीं हुई है। तो यह दोनों प्रकार के अभ्यर्थी जो डीएलएड कर रहे हैं और जो बीएड कर रहे हैं, तो इस प्रकार से इस शिक्षक पात शिक्षक बहाली की प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। लेकिन कुछ महत्वपूर्ण कंडीशन इसमें शर्त लगाया गया है कि शिक्षक प्रशिक्षण की परीक्षा, यानी कि वह जो प्रशैक्षणिक योग्यता है डीएलएड हो या तो फिर बीएड हो, वह योग्यता के लिए आपकी परीक्षा इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक पूर्ण होनी चाहिए। यही बातें लिखी गई है कि शिक्षक प्रशिक्षण की परीक्षा इकतीस आठ दो हज़ार तेईस तक पूर्ण होनी चाहिए, चाहे आप डीएलएड में हो या तो फिर बीएड में हो। उसके बाद और भी कुछ बातें हैं कि प्रमाण पत्र सत्यापन हेतु जब आप क्वालिफाई कर जाएंगे, जब आपके प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा जॉब लेने के लिए, नौकरी लेने के लिए, शिक्षक जब बनेंगे तो उस समय, उसके पहले जब सत्यापन चलेगा तो शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक और प्रशिक्षण प्रवेश पत्र, प्रशिक्षण प्रवेश पत्र कहने का अर्थ हुआ कि उसी के आधार पर देखा जाएगा कि इकतीस आठ दो हज़ार तेईस के पहले परीक्षा पूर्ण हुई या नहीं हुई, तो यह सब सत्यापन के समय मांगा जाएगा। एक महत्वपूर्ण बातें हैं, तीसरा नंबर में हम लोग समझ लेते हैं कि आवेदन के समय इस आशय का, इस आशय कहने का अर्थ हुआ कि उपर्युक्त जो बातें कही गई, शैक्षणिक योग्यता, प्रशैक्षणिक योग्यता, इसके साथ साथ प्रशैक्षणिक योग्यता के लिए जो प्रवेश पत्र है, किस तिथि में आपकी परीक्षा हुई, यानी इकतीस आठ दो हज़ार तेईस के पहले संपन्न हुई या न हुई, उस एडमिट कार्ड से पता चलेगा, तो उसका सत्यापन होगा विभाग की ओर से। इसके बाद जब फॉर्म भरेंगे तो उस समय आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन यानी कि सौ घोषणा देना होगा, एक बॉक्स होगा, उसमें आपको टिक लगाना होगा कि यह सब जो शैक्षणिक प्रशैक्षणिक योग्यताएं हैं सभी का प्रमाण पत्र उस समय हम प्रस्तुत करेंगे। यदि हम प्रस्तुत ना कर पाए तो वैसी स्थिति में हमारी उम्मीदवारी रद्द की जाएगी। तो यह सेल्फ डिक्लेरेशन आपको देना होगा। तो इस प्रकार से हम लोग इस वीडियो के माध्यम से इसी बात को समझने के लिए उपस्थित हुए थे कि वैसे अभ्यर्थी जो डीएलएड या बीएड द्वितीय वर्ष में शामिल हैं, उन जिनका पाठ्यक्रम पूरा हो चुका है, जिनका सिलेबस पूरा हो चुका है, लेकिन अभी तक उनकी परीक्षा संपन्न नहीं हुई है। लेकिन इस बात पे ध्यान रखना है कि उनकी परीक्षा इकतीस आठ दो हज़ार तेईस की तिथि में यदि संपन्न हो जाती है तो वह इस परीक्षा के लिए, यानी कि इस शिक्षक बहाली जो प्रक्रिया चल रही है, इसके लिए वह पात्र होंगे। और रही बात कि जो अभ्यर्थी पिछले बार जो सीटेट की परीक्षा हुई थी उसमें डिसक्वालीफाई हो गए थे, तो आने वाली परीक्षा में यदि वह क्वालिफाई करते हैं तो उनके लिए मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो वह तो आने वाले समय में हम लोगों को पता चलेगा। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित थे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।